दोस्तों, हमारे चैनल miss foodie में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद है फ्रेंड्स आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अभी बहुत ही ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, तो जहाँ तक हो सके घर से बाहर बहुत कम निकलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीते रहिएगा। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी गर्मियों के लिए ख़ास पुदीने की एक रिफ्रेशिंग रेसिपी। तो इसके लिए मैंने एक बाउल फ्रेश पुदीना के पत्ते लिए हैं, इन्हें मिक्सिंग जार में डाल देंगे। इसमें डालेंगे आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, वन फोर्थ चम्मच काला नमक, तीन टेबल स्पून के करीब डालेंगे इसमें चीनी। चीनी की जगह आप मिश्री भी डाल सकते हैं। और अब इसमें डालेंगे एक नींबू का रस और इन सबको बहुत अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। अगर ये इजीली ग्राइंड नहीं हो रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिए। और देखिए फ्रेंड्स, हमने इस तरीके से इसे ग्राइंड कर लिया है और पुदीने का बहुत ही प्यारा सा कलर देखिए, इसमें बिल्कुल ग्रीन कलर दिख रहा है। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। तो वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो फ्रेंड्स, अब हम इसे छान लेते हैं। वैसे तो हमने इसे बहुत ही महीन पीस लिया है, लेकिन फिर भी इसको एक बार के लिए छान लेते हैं। फ्रेंड्स, गर्मी में आप जिस भी तरीके से मैक्सिमम से मैक्सिमम पानी कंज्यूम कर सकते हैं, आप उस तरीके से कंज्यूम कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब सर्व कर लेते हैं। तो दोनों ग्लास में मैंने बराबर ये सिरप डाल दिया है और इसे फुल ठंडे पानी से भर देंगे। आप यहाँ पर आइस क्यूब भी इसमें डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा ये ठंडा ठंडा पुदीने का मसालेदार शरबत बनकर तैयार हो गया है। आप ये शरबत किस तरीके से बनाते हैं और मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी, ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक ध्यान रखिए।